Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 17 मार्च 2023 के CurrentAffairs के साथ। हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ आप लोग एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हो। डेली की जो CurrentAffairs की पीडीएफ होती है उसमें CurrentAffairs के साथ Static GK के भी कई सारे फैक्ट्स होते हैं, तो इसलिए आप पीडीएफ जरूर ले लिया करिए इसकी। अब चलिए शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs, लेकिन पहले बात करेंगे कल के सवाल की। कल मेरा आपसे क्वेश्चन ये था कि तादोबा नेशनल पार्क जो है ये कौन से राज्य में स्थित है? माफी चाहता हूं। तो जिन लोगों ने भी यहां पर महाराष्ट्र आंसर किया है उन सभी का आंसर सही है। महाराष्ट्र में चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है। क्या नाम है इसका? चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट, जहां पर यह नेशनल पार्क है। इस नेशनल पार्क की स्थापना 1955 में करी गई थी। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. पहला क्वेश्चन यह है कि भारत सरकार के द्वारा अभी हाल ही में भारत नेपाल आस्था यात्रा नाम की एक ट्रेन लॉन्च करी गई है, कौन से इनिशिएटिव के अंतर्गत? तो इसको देखो अपना देश इनिशिएटिव के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। ये जो भारत नेपाल आस्था यात्रा है ये बोल्ड करेगी न्यू दिल्ली से। कहां से? नई दिल्ली से। और बेसिकली ये जो ट्रेन है ये जालंधर से चलेगी। दूसरी चीज ध्यान रखना है कि ये भारत के अंदर 10 तीर्थ स्थानों में आपको घुमाएगी और इसके अलावा ये टोटल 10 दिन का टूर होगा। तो 10 दिन के टूर में आपको मल्टीपल प्लेसेस घूमने का मौका मिलेगा, जैसे कि प्रयागराज का हनुमान मंदिर हो गया, इसके अलावा गंगा यमुना सरस्वती का जो संगम है, तुलसी मानस टेम्पल हो गया, या फिर राम जन्मभूमि मंदिर हो गया, हनुमानगढ़ी हो गए। इस तरीके से जितने भी तीर्थ स्थल हैं ये सब आपको ये ट्रेन घुमाएगी। और इंडियन रेलवे की स्थापना 1853 में करी गई थी। रेलवे का हेडक्वार्टर क्या है? इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। क्या आप बता सकते हो इस टाइम पे इंडियन रेलवे के चेयरपर्सन कौन है? क्योंकि 1 जनवरी ने में ही इन्होंने अभी हाल ही में पदभार संभाला है। तो ये हैं अनिल कुमार लाहोती। कौन है? अनिल कुमार लाहोती। अगला क्वेश्चन है, Union Minister for Road and Transport Nitin Gadkari has unveiled the first methanol run buses in which city. अभी हाल ही में ट्रांसपोर्ट मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा भारत की पहली मीथेनॉल से चलने वाली बसेस लॉन्च करी गई हैं कौन से शहर में? तो इनको लॉन्च किया गया है बेंगलोर से। कहां से? बेंगलोर से। और पहले फेज में टोटल अगर बात करी जाए तो 80 बसें लॉन्च करी गई हैं। इसमें अशोक लीलैंड ने आगे बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया है, मतलब ज्यादातर जो ये बसें हैं ये अशोक लीलैंड के ही द्वारा बनाई गई हैं। मीथेनॉल से चलने वाली इन बसों की खास बात यह होगी कि इससे पॉल्यूशन भी कम होगा और इसके अलावा इंजन की परफॉर्मेंस भी इंप्रूव होगी। साथ में एक और अनाउंसमेंट किया गया है यहाँ पर इंडियन ऑयल के द्वारा। इंडियन ऑयल का कहना है कि अगले 3 महीने तक जितनी भी ये बसें चलेंगी फ्री डीजल ये देंगे, सारी बसेस के लिए फ्री डीजल देंगे।
अगला क्वेश्चन है, एनवायरमेंट मंत्री भूपेंद्र यादव जो हैं, इनके द्वारा अभी हाल ही में कौन से शहर में जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया है, जो कि दो दिनों तक चलेगा? तो इसका उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में। नई दिल्ली में कहां पर? कनॉट प्लेस में इसका उद्घाटन किया गया है। तो दिल्ली भारत का दिल है और दिल्ली का भी दिल सीपी है, कनॉट प्लेस, दिल्ली के बिल्कुल बीचों बीच ये पड़ता है, तो वहां पर इसका उद्घाटन किया गया है। और इस साल भारत जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी कर ही रहा है, तो लगभग जी ट्वेंटी के जितने भी देश हैं वो सब उनके ब्यूरोक्रेट्स पूरे साल भर यहाँ पर मीटिंग्स अटेंड करते रहेंगे। तो फिलहाल इस पुष्प महोत्सव में सिंगापुर, जापान और नीदरलैंड, इन तीन देशों ने हिस्सा लिया। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अभी हाल ही में केवल भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म इसका उद्घाटन किया गया है हुबली धारवाड़ में। तो यह कौन से राज्य में स्थित है? तो हुबली धारवाड़ स्थित है कर्नाटक में। कहां पर? कर्नाटक में। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी कर्नाटक की यात्रा पर थे, वहां पर इन्होंने और भी कई सारी योजनाएं लॉन्च करी हैं एक साथ। साथ में ये जो हुबली धारवाड़ रेलवे प्लेटफॉर्म है ये अपने आप में गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी आ चुका है। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो Guinness book of world record ने इसको खिताब भी दे दिया है तुरंत दुनिया के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म होने का। और इसकी लेंथ कितनी है? 1507 मीटर, मतलब सीधे सीधे आप समझ लीजिए डेढ़ किलोमीटर का ये प्लेटफॉर्म है, जो कि बहुत बड़ा है। और इसको 20 करोड़ की लागत से बनाया गया है, 20 सीआर की लागत से। कर्नाटक में इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी हाल ही में तीसरा संस्करण national platform for disaster risk reduction का इसका उद्घाटन भी नई दिल्ली में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chief justice of the supreme court of Shanghai cooperation organisation members की 18वीं मीटिंग का उद्घाटन अभी हाल ही में कौन से शहर में किया गया है? मतलब आप ये समझ लो कि एससीओ के जितने भी मेंबर कंट्रीज हैं, ठीक है, तो उन कंट्रीज के जो सुप्रीम कोर्ट्स हैं उनके जजेस की मीटिंग हुई, तो इसका वहां पर उद्घाटन किया गया। तो ये इस बार नई दिल्ली में आयोजित करी गई मीटिंग और इसको लीड किया है भारत के चीफ जस्टिस ने। और हमारे सीजेआई कौन है? ये है डी वाई चंद्रचूड़, तो इनके द्वारा इसको लीड किया गया है। और एससीओ की अगर बात करें तो इसकी स्थापना साल 2001 में करी गई थी। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है बीजिंग, बीजिंग। और इस टाइम पे इसके सेक्रेटरी जनरल हैं झांग मिंग। क्या नाम है? झांग मिंग। पिछले साल ही इनको अपॉइंट किया गया है सेक्रेटरी जनरल के रूप में। एससीओ का 2023 होस्ट कौन कर रहा है? तो एससीओ 2023 को भी भारत ही होस्ट कर रहा है। पिछले साल उज्बेकिस्तान इसको होस्ट कर रहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष मंत्रालय के द्वारा कौन से शहर में योगा महोत्सव 2023 का आयोजन किया जा रहा है? तो आयुष मंत्रालय नई दिल्ली में ही आयोजन कर रहा है योगा महोत्सव 2023 का। और काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है, 100 दिन का पूरा ये काउंटडाउन चलेगा और पूरे भारत भर में सेलिब्रेशन चलेगा और योगा से जुड़े हुए इंटरेस्टिंग फैक्ट लोगों को बताए जाएंगे, योगा की ट्रेनिंग दी जाएगी, साथ में लोगों को अवेयरनेस फैलाई जाएगी कि योगा से क्या-क्या फायदे होते हैं। तो इस बार जो योगा दिवस आएगा उसके लिए जो 100 दिन बचे हुए हैं, इन 100 दिनों तक पूरे भारत में जगह-जगह पर इस तरीके के कैंपेन आयुष मंत्रालय के द्वारा चलाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में कर्नाटक के अंदर मांड्या डिस्ट्रिक्ट में बेंगलोर से मैसूर तक कनेक्ट करने वाला एक्सप्रेसवे, जिसकी लेंथ है 118 किलोमीटर, इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी वहीं की यात्रा पर थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही इसका भी उद्घाटन किया है। और इस पूरे 118 किलोमीटर एक्सप्रेसवे को 5400 करोड़ की लागत से बनाया गया है, 5400 सीआर की मदद से। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये ध्यान रखिएगा, अभी तक बेंगलोर से मैसूरू तक 180 मिनट लगा करते थे, मतलब करीब 3 घंटे लगा करते थे। अब इस एक्सप्रेसवे की मदद से केवल 75 मिनट में आप बेंगलोर से मैसूर पहुंच जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये कौन सा बैंक है जिसने अभी हाल ही में सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के साथ पैक्ट साइन किया है और इनके साथ मिलकर ये पूरे भारत भर में ऐसे व्यापारी वर्ग जिनका वेयर हाउस से लेना देना है, वेयर हाउस मतलब आप समझते हो ना, जहां पर एक तरीके से आप गोडाउन मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम का शोरूम है तो कहीं ना कहीं उसका गोडाउन होगा, उसके भी अपने नॉर्म्स होते हैं। तो इस तरीके के लोगों को, इस तरीके के व्यापारियों को फैसिलिटेट करने के लिए पंजाब नेशनल बैंक ने यह पैक्ट साइन किया है सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के द्वारा। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में करी गई थी, 1894 में। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। यह भारत का पहला स्वदेशी बैंक था और इसकी स्थापना लाला लाजपत राय के द्वारा करी गई थी। इस टाइम पे पीएनबी के सीईओ हैं अतुल कुमार गोयल। कौन है? Atul Kumar Goyal. Axis bank उन्नीस सौ तिरानवे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1955 और एचडीएफसी बैंक उन्नीस सौ चौरानवे। एचडीएफसी बैंक के एक बार फिर से सीईओ के रूप में शशिधर जगदीशन को अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी म्यूचुअल फंड कंपनी है जिसका अभी हाल ही में नाम बदल के बंधन म्यूचुअल फंड कर दिया गया है? तो ये है आईडीएफसी म्यूचुअल फंड। दरअसल हुआ क्या कि पिछले साल अप्रैल 2022 में आईडीएफसी म्यूचुअल फंड को बंधन बैंक ने खरीद लिया। तो अब सारी जब डॉक्यूमेंटेशन हो गई है तो उसके बाद आईडीएफसी म्यूचुअल फंड का नाम बदल के बंधन म्यूचुअल फंड कर दिया गया है। मतलब म्यूचुअल फंड वैसा ही रहेगा, बस आईडीएफसी की जगह अब ये बंधन के नाम से जाना जाएगा। बंधन बैंक की स्थापना साल 2001 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता। क्या है? कोलकाता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटी कॉमर्शियल बैंक के हेड के रूप में अभी हाल ही में किसको अपॉइंट किया गया है? तो सीसीबी के हेड के रूप में भानु वोहरा को अपॉइंट किया गया है। किसको? भानु वोहरा। और दूसरी चीज आपको ध्यान रखना है, इन्होंने किसको सक्सीड किया है? तो इन्होंने जिनको सक्सीड किया है उनका नाम है तुषार विक्रम। तुषार विक्रम को इन्होंने सक्सीड किया है। अगला क्वेश्चन है, एलआईसी में अगले तीन महीने के लिए इंटरम चेयरपर्सन के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? Life insurance corporation of India, LIC आपको पता है भारत में ही नहीं पूरे दुनिया की अगर बात करें तो तीसरे नंबर पे सबसे स्ट्रॉन्ग इंश्योरेंस कंपनी है और नंबर वन पे चाइनीज इंश्योरेंस कंपनी है। तो फिलहाल एलआईसी के इंटरम चेयरपर्सन के रूप में अगले तीन महीने के लिए सिद्धार्थ मोहंती को अपॉइंट किया गया है। एलआईसी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। और इसकी टैगलाइन क्या है? जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। इस टाइम पर आपको पता है पूरे भारत में तेरह लाख पैंतीस हजार एलआईसी के एजेंट काम कर रहे हैं, जो कि अपने आप में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड के बराबर है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में 2023 के प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज से किसको सम्मानित किया गया है? तो इसके लिए सम्मानित किए गए हैं डेविड चिपरफील्ड। क्या नाम है? डेविड चिपरफील्ड। और ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं? ये ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं, ब्रिटिश आर्किटेक्ट हैं। तो आर्किटेक्चर के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए इनको प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया है। और ये जो प्राइस है इसमें पिछले साल 2022 का प्रिट्जकर किसको दिया गया था? तो ये जर्मनी के हैं, इनका नाम है फ्रांसिस कैरी। यहां पर मैं लिख देता हूं फ्रांसिस कैरी, इनको पिछले साल सम्मानित किया गया था, जर्मन आर्किटेक्ट को। बाय द वे, इस बार डेविड चिपरफील्ड को जो ये मिल रहा है प्राइज, ये कौन सा प्रिट्जकर है? तो ये बावनवा प्रिट्जकर है, फिफ्टी सेकेंड। अगला क्वेश्चन है, international day of action for rivers अभी हाल ही में कौन से दिन मनाया गया? तो ये दिवस दो दिन पहले मनाया गया है। कब? चौदह मार्च को, चौदह मार्च। और इस बार 2023 की थीम रही राइट्स फॉर रिवर्स। इस दिन को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य यह है कि लगातार लोगों में अवेयरनेस फैलाई जाती है कैंपेन चलाकर कि आप नदियों को अपने सहज बनाकर रखें, नदियों को सिक्योर करके रखें, उसके पानी को पॉल्यूटेड ना होने दें, क्योंकि नदी ही हमारा जीवन है। क्योंकि ले देकर पूरी पृथ्वी के अंदर नदियों का मीठा पानी ही पीने लायक है, समुद्र का खारा पानी पीने लायक तो है नहीं, तो इसलिए यह दिवस मनाया जाता है। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हो इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन को सेटअप करने के लिए कौन सी कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी? पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, नहीं तो कल मैं इस कमीशन के भी बारे में बताऊंगा और इस कमेटी के भी बारे में बताऊंगा।
एग्जाम इंजन पर आप बैचेस के लिए एनरोल कर सकते हो। कल से ये बैच स्टार्ट हो चुका है कंप्लीट हिस्ट्री एंड पॉलिटी का, तो आप इसके लिए एडमिशन ले सकते हो। 25 तारीख तक इसमें एडमिशन खुले हैं, उसके बाद हम कोई भी एडमिशन इसमें नहीं लेंगे। अगर आपने मंथली करंट अफेयर पीडीएफ अभी नहीं ली है, मतलब मैगजीन है ये पूरी पूरी, तो आप ये भी ले सकते हो। इसके अलावा हिस्ट्री का रिकॉर्डेड बैच भी आपके पास अवेलेबल है, आप ये भी ले सकते हो। एमटीएस वाले स्टूडेंट्स आपके लिए अभी भी लेट नहीं हुआ है, एमटीएस का बैच हमारा चल रहा है, मार्च के ही महीने में पूरा ये खत्म हो पाएगा। तो 31 मार्च से पहले तक अगर आप ले लेते हो तो आप लाइव क्लासेस भी कुछ देख पाओगे और रिकॉर्डेड तो आपको सारी मिली जाएंगी। तो ये वाला बैच आपके पास ऑप्शन है, इसमें आपके सारे सब्जेक्ट कवर हो जाते हैं, और या केवल आप जीएस जीके लेना चाहो तो वो आप इससे भी ले सकते हो। सबके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो अभी की बात यही तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।